Hello दोस्तों, आज मैं रिव्यू करने वाला हूं lasix tablet का। जी हां दोस्तों, lasix tablet का, जिसका ब्रांड नेम है lasix और ये टैबलेट फॉर्म में आता है, जिसकी वजह से lasix tablet बोला जाता है। दोस्तों ये बहुत ज़्यादा फेमस है lasix. ये टैबलेट और इंजेक्शन फॉर्म दो फॉर्म में मिलता है और टैबलेट से ज़्यादा इसका यूज इंजेक्शन में किया जाता है। इसका जो इंजेक्शन है उसको इमरजेंसी केसेस में यूज किया जाता है। जितने भी हॉस्पिटल हैं उसमें ये lasix tablet, lasix इंजेक्शन रहा रखते हैं, क्योंकि इमरजेंसी केसेस में कुछ भी हो जाता है, क्योंकि जो इंजेक्शन ये है वो इमरजेंसी केसेस में ज़्यादा यूज होता है। दोस्तों जो lasix है इसको सनोफी इंडिया कंपनी द्वारा बनाया जाता है, जो कि मल्टीनेशनल कंपनी है और बहुत अच्छी अच्छी प्रोडक्ट बना के दिए हैं उन्होंने, तो वो कंपनी द्वारा बनाया जाता है और बहुत ही ज़्यादा फेमस है। तो हर आपको एवरी हॉस्पिटल, जो बड़े बड़े हॉस्पिटल हैं, बहुत ज़्यादा पेशेंट आते हैं, गवर्नमेंट हॉस्पिटल और कोई भी हॉस्पिटल हो, वहाँ पे ये इंजेक्शन इसका पाया ही जाता है। दोस्तों अगर बात करें इसके कंपोजिशन के बारे में, तो इसमें जो डाला गया है furosemide डाला गया है। Furosemide, इसका प्रोनाउंसिएशन दो तीन टाइप का होता है, furosemide, furosemide अलग अलग है, बट फ्यूरो furosemide बोलते हैं। तो इसमें furosemide डाला गया है, जो कि एक डायरेटिक है, लूप डायरेटिक, जो कि डायरेटिक्स क्या करता है कि वाटर अब्जॉर्प्शन जो हमारे बॉडी में होते हैं उसको अब्जॉर्ब करता है। दोस्तों मेन बात पे करते हैं, इसका यूज कहाँ पे किया जाता है वो जान लेते हैं। सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट रहता है वीडियो का कि इसका जो यूज है। दोस्तों एक edema नामक बीमारी है, जिसमें क्या हो जाता है कि अचानक पूरा पैर फूल जाएगा, पैर फूल जाएगा एकदम, और बॉडी, आपके बॉडी में कहीं भी हो जाता है edema जो है, वहाँ पे क्या होता है, पानी भर जाता है, जिसकी वजह से पूरा फूल जाता है। आपको स्क्रीन पे मैं फ़ोटो दिखा दे रहा हूँ edema का। तो ये हमारे बॉडी में मोस्टली पैर में होता है, बट कहीं पे भी हो सकता है, तो फेफड़ों में भी होता है और किडनी में, लंग में, कहीं भी हो सकता है। तो इसको बोलते हैं edema, पानी भर जाता है। तो ये जो आ, दवा है क्या करती है, उस पानी को ऑब्जॉर्ब कर लेती है, जिसकी वजह से वो edema ठीक हो जाता है। इसकी वजह से ही इसको इमरजेंसी केसेस में रखते हैं। आपके फेफड़ों में पानी भर गया तो आपको जल्दी तुरंत ट्रीटमेंट नहीं की गई तो आप मर जाओगे, तो इसकी वजह से इसको इमरजेंसी इंजेक्शन रखा जाता है और बहुत ही ज़्यादा फेमस है। उसके अलावा इसमें वो हाइपरटेंशन, बीपी जिसकी बढ़ जाती है उसमें भी यूज किया जाता है। लेकिन मैं बोलूँगा कि सिर्फ जो मेन ये दवा है, जो मेन बीमारी है वो edema के लिए ही की जाती है। इसके अलावा बहुत सारे लोगों को कैल्शियम बढ़ जाता है या पोटेशियम बढ़ जाता है या इलेक्ट्रोलाइट बढ़ जाता है, उन सब में ये दवा यूज की जा सकती है, क्योंकि ये वाटर को ऑब्जर्व करेगा तो जितने भी इलेक्ट्रोलाइट होते हैं वो भी आ जाएंगे उसके साथ साथ, तो जो अगर उनको बढ़ रहेगा तो नॉर्मल हो जाएगा। लेकिन जो मेन मेन बीमारी में यूज की जाती है वो सिर्फ edema में ही यूज की जाती है, बाकी हाइपरटेंशन में भी दे सकते हैं। और किसको कैल्शियम बढ़ा है, पोटेशियम बढ़ा है, मैग्नीशियम बढ़ा है, इलेक्ट्रोलाइट बढ़ा है, तो उन सब में भी इसको दे सकते हैं, वो ऑब्जर्व कर लेगा और नॉर्मल कर देगा। दोस्तों ये रहे इसके यूज। अब हम जान लेते हैं इसके साइड इफेक्ट। साइड इफेक्ट क्या हो सकते हैं।
दोस्तों इसका जो साइड इफ़ेक्ट है, इसके डिहाइड्रेशन आपको हो जाएगा। डिहाइड्रेशन मतलब आपको पानी की कमी हो जाएगी, क्योंकि आप जॉब करता है तो ज़्यादा ही कर लिया तो आपको डिहाइड्रेशन हो जाएगा। और क्या हो जाएगा, इलेक्ट्रोलाइट की कमी हो जाएगी। अब जॉब करेगा तो उसमें ही सब रहते हैं, सोडियम पोटेशियम मैग्नीशियम, तो वो हो जाएगा। और आपके खून में कैल्शियम की कमी हो जाएगी, हो सकती है, मैग्नीशियम की कमी हो सकती है। तो ये सब इसके साइड इफेक्ट हैं, लेकिन उतने देखने को नहीं मिलते हैं। टैबलेट में देखने को मिलते हैं बट इंजेक्शन में देखने को नहीं मिलते हैं। तो ऐसा कुछ साइड इफेक्ट है तो आप बिल्कुल भी ना लें। आपको डॉक्टर को तुरंत लेने के बाद तुरंत बंद कर दें, अपने डॉक्टर को बताएं, उसके बाद ही जैसे आगे बोले वैसा करें। दोस्तों ये इमरजेंसी में यूज किया जाता है तो इसका डोज प्रॉपर बता नहीं पाऊँगा, बट नॉर्मली इसका जो डोज है वो आ, एक दिन में तीन सौ एम जी, तीन सौ एम जी तक दे सक, दे सकते हैं, दो बार तीन बार। और इंजेक्शन का क्या है, वो तो फोर एम एल का एम्पुल्स आता है, उसको जैसे ज़रूरत पड़े वैसे लगाते हैं। तो इसका जो डोज है अपने से बिल्कुल ले ही मत, क्योंकि आपको समझ भी, भी नहीं आएगा कि आपको लेना कैसे है, क्योंकि ये जो बीमारी है ये बहुत डेंजरस है। तो इसका डोज अपने से ले ही मत। और इसका जो डोज है मोस्टली दिन में दो बार तीन बार देते हैं। और सबसे ज़्यादा इसका जो lasix है 40 एम जी ही यूज किया जाता है। आप देखोगे तो टैबलेट में lasix, lasix 40 mg ही यूज किया जाता है। दोस्तों इसको, इस टैबलेट को एल्कोहल के साथ नहीं लेना है, ड्राइविंग करते समय नहीं लेना है, pregnant woman, breast feeding mother, ये सबको नहीं लेना है। डॉक्टर अगर प्रिस्क्राइब कर रहा है तभी लेना है, अपने से बिल्कुल भी नहीं लेना है। और ये जो टैबलेट है दोस्तों बहुत ही ज़्यादा सस्ता है, आपको 15 टैबलेट 13 रुपये में मिल जाएगा, एक रुपये से भी सस्ता है, तो बहुत सस्ता है, ले सकते हैं, कोई भी ले सकते हैं। और इसका इंजेक्शन भी ऐसी बहुत सस्ता है। तो ये जो है सनफी कंपनी द्वारा बनाया जाता है, जो कि बहुत ही बड़ी कंपनी है। और इसका जो इंजेक्शन है इमरजेंसी केस में रख सकते हैं। दोस्तों ये पूरी जानकारी थी lasix tablet की और इंजेक्शन की। I hope मैं आपको समझा पाया हूँ। आज की वीडियो में इतना ही, मिलता हूँ अगली वीडियो में।